नमस्कार दोस्तों मैं भोलू जानिर आप सभी का हर्दिक स्वगात करता हूँ आपके अपने चैनल अपना सुल्तानपूर पर यहां प्रेयागराज आयोद्या राजमार पर टूरिस्ट बस डिवाइडर से टकरा कर पलट गई एक दर्जन से अधिक यात्री घायल हो गए हास्से में घायल सभी स्रदालू महराश के पूरे के निवासी बताया जा रहे आपको हम बताया देखी दर्सल यह मामला सुल्तानपूर के गोसाइगन ठानच्चेतर का बताया जारा जहां पर जानकारी के मुताबिक गटना गोसाइगन ठानच्चेतर के बाई पत इस्ठी टाटिये नगर चोराहे की है बताया जारा कि महराश्ट प्रांत के पूरे निवासी सेक्रो सद्धालू मंगलवार को गंगतापती एक्सप्रेश्टेन से वारार्शी पहुँचे थे दर्शन के बाद सभी सद्धालू ने आठ टूरिश्ट बसों को रिजवर्च आयोद्या दर्शन पर जाने के लिए रिजवर्च किया यहां एक साथ सभी टूरिश्ट बसे सद्धालू को लेकर आयोद्या दर्शन के लिए निकल पड़ी स्थानी लोगों के मुताबिक सद्धालियों को ले जा रही बसों में बेड़े में भोले ना तूरिश कोई सभी बस के सामिल थे आपको हम बता दे कि जो तीन बजे के आज पास गोसाएंगा थाना चेट के टाटके नगर बाइपास चोराय पर पहुंची एका एक बस राजमार पर डिवाईदर से टकरा गई और चड़ गई जाकर अन्यंतित होकर सड़क पर पलड़ गई जिसमें बस में सवार 28 सवाद से चलिए आपको दिखाते हैं रिपोर्ट ब्यार रिपोर्ट भोलू जहांगीर अपना सुल्तान पूर्ट नहुज़ आज सुबह पांच बजे के आस पास में हमें सूचना मिली कि एक तिर्थे आत्रियों से भड़ी हुई बस कहीं पर पलड़ गई है हमने यहाँ पर टीम को एलर्ट कर दिया हमारे सारे फार्मासिस्ट चिकित्सकों के टीम दवाईयों को प्लगता सुनिश्चित करते हुए हम लोग इंतजार किये लगभक 24 मरीज घायल यात्री आये जो महराष्ट्रा के थे जिसमें 10 तो ओपीडी बेसिस पर थे साधारन चोटे थी 14 लोगों को हम लोगों को भरती करना पड़ा उन्हें भी बहुत खास चोट नहीं लगी है चार मरीज घंभीर थे जिनको यहां से वारानसी के लिए रेफर किया गया हम लोग पहले लखनो भेज रहे थे किंदो उनको सुबिधाती वारानसी के लिए तो बीच्चि वारानस नहीं कोई गंभीर नहीं थी वारानसी से अजोध्या जा रहे थे दर्सन के लिए महाराष्ट के यात्री थे मुख्यता इसमें जो पांच यहां से रेफर हुए हैं बनारास के लिए उनकी स्थिती थोड़ी गंभीर थी जिसमें एक ब्यक्ति को हाथ में क्रस इंजूरी था वो ज़्यादा गंभीर था बाकी चार सामान ने थे फिर भी उनकी गंभीरता थी घटना कहां पर रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए फॉलो कीजिए अगर आपका हमारे लिए कोई सुजाओ हो तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताईए धन्यवार